हेलो, ऑप्शन सीरीज़ के इस क्लास में हम लोग सीखेंगे कि एक ऑप्शन की प्रॉफिटेबल होने की प्रोबेबिलिटी कितनी होती है जब आप उस ऑप्शन को ख़रीद रहे होते हो। मतलब मतलब बहुत सिंपल है, जब आप ऑप्शन ख़रीदते हो आपको पता है अनलिमिटेड प्रॉफिट हो सकता है, लेकिन साथ ही साथ अगर आपको ये भी पता है कि उस ऑप्शन के प्रॉफिटेबल होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है, संभावना कितनी है, 50% संभावना है या 90% संभावना है या 10% संभावना है, अगर आपको ये पता चल जाए तो क्या आपको नहीं लगता कि आप एक बेहतर ट्रेडर बन पाएंगे और कम से कम एक सही जजमेंट ले पाएंगे कि क्या मुझे अभी इस स्टेज पे ये ऑप्शन खरीदना है या नहीं है। तो इस क्लास में हम लोग यही सीखेंगे। चलिए अब मैं थोड़ी सी बात करता हूँ इस फ्री ऑप्शन सीरीज़ की। तो शुरुआत में ही मैंने आपको बताया था कि लोग छोटे-छोटे ऑप्शंस खरीद लेते हैं और ज़्यादातर ऑप्शन बायर्स नुकसान करते हैं। और यहाँ से हम लोगों ने ये फ्री वेब, वेब सीरीज़ बोल रहा हूँ मैं, ये ऑप्शंस की सीरीज़ हम लोगों ने शुरू की और सबसे ज़्यादा कमेंट इसी बात का आया था कि आखिर आपने जो ये बताया कि लोग ये क्लासिकल मिस्टेक्स करते हैं, उसमें से एक मिस्टेक था कि बिना प्रोबेबिलिटी जाने ट्रेड कर लेते हैं लोग, तो वो प्रोबेबिलिटी हम कैसे निकालें ये आप बताओ। तो इसलिए मुझे लगता है ये लॉन्ग पेंडिंग वीडियो था, तो आज मैं ये इसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ। थोड़ा डिले हो गया क्योंकि मेरी तबीयत पिछले चार दिन से ख़राब हो गई। मैं इसलिए बात मेंशन कर रहा हूँ बिकॉज़ जितने भी यूट्यूबर्स हैं फाइनेंस में जो वीडियो बना रहे हैं, उन सबको मैं आज एडमायर करता हूँ इस बात के लिए कि वो कई महीनों से, सालों से फ्री कंटेंट बना रहे हैं। जितनी उनकी समझ है, जितना उनको आता है, उसके हिसाब से वो बना रहे हैं। सच बताऊं तो ये कंटेंट बनाना बहुत मुश्किल काम है, ख़ास करके तब जब आपको बिल्कुल पता ही नहीं कि आपका कंटेंट कौन कंज्यूम करने जा रहा है, उसको पहले से कितना पता है। देखिए क्लासेस में पढ़ाना बहुत आसान होता है क्योंकि आप अपने स्टूडेंट्स को जानते हो, समझते हो। यहाँ पे जब आप मेरा ये वीडियो लेक्चर देख रहे होगे ये ऑप्शन के फ्री सीरीज़ में, तो आप में से कई लोग मुझे नहीं जानते, मैं आपको नहीं जानता। क्या-क्या गैप्स अभी हैं जो आपको पता होना चाहिए किसी भी कॉन्सेप्ट को फुली डाइजेस्ट करने के लिए, ये भी नहीं पता होता। तो इसलिए मैं मैं किसी एक का नाम नहीं ले लूँगा, क्योंकि अगर एक या दो या चार लोगों का नाम लूँगा तो मैं रिस्ट्रिक्ट कर दूँगा इस कम्युनिटी को। बहुत सारे लोग हैं, शायद कुछ लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं और वो जो भी कर रहे हैं फाइनेंशियल लिटरेसी को बढ़ावा ही दे रहे हैं। बहुत सारे लोग, आज से डेढ़ साल पहले जब मैंने ये 990 का कोर्स शुरू किया था, उस समय पे मुझे लगता था कि कहीं पे कोई कंटेंट नहीं है, लोग आखिर पढ़ने कहाँ जाएंगे। तो लेकिन मैं चाहता था कि अपने लर्नर्स के साथ कनेक्टेड रहूं, इसीलिए अपना वेबसाइट लॉन्च करना और ये सारी चीज़ें की मैंने। बट अभी जो स्टेज मैं देख रहा हूँ वहाँ पे बहुत सारे लोग बहुत अच्छा कंटेंट बना रहे हैं, स्पेशली फाइनेंस की मैं बात कर रहा हूँ, and I really salute them, admire them, hats off to them. मैंने अभी 20 दिन पहले शुरू की और सीरियसली स्ट्रेस में कि अब अगला कंटेंट किस तरीके से सिंप्लीफाइड और अच्छा दूं, उस स्ट्रेस में शायद बीमार पड़ गया मैं। तो मैं ये समझ सकता हूँ कि कितना स्ट्रेस लेकर वो लोग कंटेंट बनाते होंगे। ये वो लोग हैं जो आपके लिए मूवी प्रोड्यूस कर रहे हैं 20, 25, 30 मिनट का, जिसमें एक्टर भी वही हैं, डायरेक्टर भी वही हैं, प्रोड्यूसर्स भी वही हैं। तो एक थैंकिंग वीडियो आप सारे लोगों को जिन्होंने बहुत अच्छा कंटेंट बनाया है फाइनेंस के फील्ड में और इंडिया के लोगों को एडुकेट किया है। इसके साथ मैं एक छोटी सी चीज़ अर्ज़ करना चाहूँगा। मैं बहुत लेट शुरू कर रहा हूँ यूट्यूब पे कंटेंट देना, बट मेरी कोशिश होगी कि कुछ कंटेंट इस तरीके से बनाऊँ ताकि आप बहुत अच्छे ट्रेडर या इन्वेस्टर बन सको, बहुत एक स्पेसिफिक साइंटिफिक तरीके से, बिकॉज मैथ ही और नंबर्स ही मेरा अप्रोच रहा है। तो आप मेरे भी चैनल को, जैसे उनके चैनल्स को आपने इतने लाइक्स दिए, सब्सक्राइब दिए, मेरा, मेरा एनालिटिक्स ये बोलता है कि लोग आते हैं मेरा चैनल पे वीडियो देखते हैं और वो मुझे सब्सक्राइब नहीं करते। ऐसा जो जिसके भी यूट्यूब का एनालिटिक्स समझ में आता है उसने देख के मुझे बताया। तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और नीचे एक बेल आइकन होता है उसे प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो रिलीज़ करूं, जैसे अभी बिहेवियरल फाइनेंस का वीडियो रिलीज़ करने वाला हूं मैं हर मंडे को, तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन प्रेस करें। खैर, मैंने आपका बहुत टाइम ले लिया। अब हम सीधे आते हैं उस एग्जाम्पल पे जहां पे हम इस एग्जाम्पल में सीखने वाले हैं कि प्रोबेबिलिटी कैसे निकालनी है। इस क्लास में मैं कुछ छोटा सा, एक बिल्कुल छोटा सा टूल यूज़ करने वाला हूँ। मैं उसे कोड भी नहीं बोलूँगा, लेकिन आपको कोडिंग, मैथ और कोडिंग को लेकर बहुत सारे लोगों को, हम में से बहुत सारे लोगों को बहुत सारा डर है। तो आपको डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। जिस तरीके से आप जीमेल यूज़ करते हो, जिस तरीके से आप गूगल ड्राइव यूज़ करते हो, जिस तरीके से आप एक्सेल शीट यूज़ करते हो, कोई भी टूल यूज़ करते हो, वैसे ही भी ये टूल आप यूज़ करने वाले हो। आप इसे कोड बिल्कुल ना समझें, ये बिल्कुल एक टूल है। और फिर भी अगर आपको लगता है कि उसमें फर्दर हेल्प चाहिए कि ये कैसे ये सेटअप होता है, कैसे आप इसकी हेल्प लेंगे, तो मेरी टीम या मैं खुद लाइव आकर आपको ये सिखा दूंगा। आपको कुछ नहीं करना, hello at the rate Kundan Kishore dot in पे ईमेल कर देना है कि आपको ये कोड चाहिए, या ये जानना है कि ये टूल को कैसे आप अपने गूगल अकाउंट से चला पाएंगे। तो आते हैं हम लोग और देखते हैं इस पूरे प्रोसेस को। थोड़ा स्लो जाऊंगा मैं। सबसे पहले तो ये मैं दिखाना चाहूँगा आपको मेरी ये वेबसाइट kundan kishore dot in. तो यहाँ पे आप अगर आएंगे एज ए लर्नर तो आपको दो कोर्सेज, एक हिंदी और इंग्लिश का दिखेगा, और ट्रेडिंग के दो कोर्सेज मैं चलाता हूँ। एडवांस ऑप्शन कोर्स, कोर्स नहीं है प्रोग्राम है, और एक स्टैटिस्टिकल आर्बिट्राज का। तो एडवांस ऑप्शन कोर्स के अंदर कुछ टूल्स बना के दिए हैं मैंने, लोगों को ट्रेन भी किया है। सारे नॉन प्रोग्रामिंग बैकग्राउंड के लोग हैं और बहुत अच्छे से वो टूल को यूज़ करते हैं सही डिसीज़न लेने के लिए। तो मैं सीधा उस टूल पे ले जाना चाहूँगा आपको। मेरे लिए जो पाथ है ये होगा आपके लिए। आपको फ़िलहाल मैं आपको दिखाना चाहूँगा जो सारे कोड हैं वो यहाँ पे हैं, और इसे हम लोग बोलते हैं गूगल कोलैबोरेटरी। जिस तरीके से गूगल का जीमेल है, जिस तरीके से गूगल ड्राइव है, उसी तरीके से गूगल ने कोड रन करने के लिए एक प्लेटफॉर्म दिया है। आपके पास अगर ये कोड है ऑलरेडी अवेलेबल तो कुछ भी नहीं, बस कट कॉपी पेस्ट करना है और कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। तो ये एक ग्रीक कैलकुलेटर, ऑप्शन ग्रीक्स अभी तक मैंने आपको इंट्रोड्यूस किया नहीं है, आप समझिए कि यहाँ से ग्रीक्स का इंट्रोडक्शन भी कर रहा हूँ मैं। तो ये ग्रीक्स कैलकुलेटर का कोड मैंने दिया हुआ है इस कोर्स के अंदर। आप मुझे hello at the rate Kundan Kishore dot in पे ईमेल करें कि आपको भी ये कोड चाहिए, तो कोड के साथ साथ एक लाइव सेशन जहाँ पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता दूंगा कि कैसे इसको रन करना है, साथ ही साथ जो बाकी कोड है उनमें से क्या इंपॉर्टेंट कोड है जो आपके पास भी होना चाहिए। एक सेशन मैं ले सकता हूँ, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, या मेरे टीम से कोई भी ले लेगा, या कोई भी लर्नर जिन्होंने अभी तक ये कोर्स किया है वो भी वॉलंटियर करते हैं दूसरों को सिखाने के लिए, तो वो भी ले लेंगे। तो ये मैंने वो ग्रीक कैलकुलेटर ओपन कर लिया है, कुछ भी नहीं करना है मुझे यहाँ पे, जैसा मैंने आपको बताया इसे मैंने एक बार रन कर दिया। हम सीखने वाले हैं कि कैसे किसी ऑप्शन की प्रोबेबिलिटी निकालनी है। तो मैंने ये कोड रन किया, ये किया। अब यहाँ पे मुझे कुछ वैल्यू चेंज करने थे जो मैंने कर दिए। जैसे कि पहले से जो वैल्यूज़ थे वो कुछ और वैल्यूज़ थे, यहाँ पे मैंने अपने हिसाब से कुछ वैल्यूज़ डाले हैं। क्यों डाले हैं बताता हूँ। तो देखिए, मान लीजिए जो मैं एग्जांपल लेने वाला हूँ उसके हिसाब से बैंक निफ्टी का एक ऑप्शन, अभी बैंक निफ्टी चल रही है सैंतीस हज़ार सात सौ पचहत्तर पे। मैं इसके ऑप्शन चेन पे जाता हूँ और सैंतीस हज़ार सात सौ पचहत्तर की जगह, चूँकि बहुत सारे लोग ये छोटे छोटे ऑप्शंस खरीदते हैं, लीजिए मैंने उनचालीस हज़ार का, उनचालीस हज़ार स्ट्राइक प्राइस का एक ऑप्शन ले लिया। ये कितने का बिक रहा है? तीस रुपये साठ पैसे का। तो कुछ कुछ वैल्यूज़ मैं आपको यहाँ से उठाने बोलूँगा। अब आपको पता है कि ऑप्शन की प्राइस तीस रुपये साठ पैसे है। ये कॉलम है इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी का। मैंने आपको विक्स समझाया था, अभी आप ये समझिए कि इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी वो वॉलेटिलिटी है जो इस स्पेसिफिक ऑप्शन का 39,000 के स्ट्राइक प्राइस का ऑप्शन का वॉलेटिलिटी है, इसकी खुद की वॉलेटिलिटी है। कैसे कैलकुलेट होती है वो भी मैं आपको बताऊंगा, बट अभी आप इस नंबर को फ्रीज करें। कितना? सोलह दशमलव आठ नौ। ऑप्शन का प्राइस कितना? तीस दशमलव छः जीरो। कब? कल फ्राइडे था, तो फ्राइडे कल मार्केट क्लोज था, आज सैटरडे को मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ, थर्सडे की एक्सपायरी है, ठीक है। नीचे एक चीज़ और आपको उठाना है, क्या पता है? Ten percent interest rate is applied while computing implied volatility. यही वैल्यूज़ यहाँ पे मैंने डाले हैं। सबसे पहले स्टॉक प्राइस, मतलब जो अंडरलाइंग हमारा प्राइस है सैंतीस हज़ार सात सौ पचहत्तर, जो कि निफ्टी का प्राइस है, बैंक निफ्टी का प्राइस है। स्ट्राइक प्राइस उनचालीस हज़ार, इंटरेस्ट रेट दस टेन। कहाँ से उठाया मैंने? ये मैंने उठाया है कहीं और से नहीं, एनएसई के वेबसाइट से। ऑप्शन चेन में बिल्कुल नीचे में ये एनएसई पब्लिश करता है, बोलता है कि मैंने दस परसेंट का इंटरेस्ट रेट लिया है ऑप्शन के प्राइस को कैलकुलेट करते हुए। क्या वो ऑप्शन के प्राइस को कैलकुलेट कर रहा है वो भी हम समझेंगे इसी वीडियो में, या कोई और चीज़ कैलकुलेट हो रही है। अभी है वो दस परसेंट, ये आप याद रखेंगे। क्या क्या वैल्यू आपको उठाना है मैं रिपीट करूंगा। आप बैंक निफ्टी का वैल्यू उठाएंगे, स्ट्राइक प्राइस का वैल्यू उठाएंगे, स्ट्राइक प्राइस के बाद आप इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी उठाएंगे, और आपको पता है छः दिन में एक्सपायरी है तो वो आप छः दिन यहाँ पे लिखेंगे। क्या क्या मुझे भरना है? मुझे भरना है कि अभी सैंतीस हज़ार सात सौ पचहत्तर है, सैंतीस हज़ार सात सौ पचहत्तर है बैंक निफ्टी, उनचालीस हज़ार के स्ट्राइक प्राइस का ऑप्शन है, इंटरेस्ट रेट बैंक निफ्टी ने दस लिया है, डे ऑफ एक्सपायरी सिक्स है, वॉलेटिलिटी इंप्लाइड वॉलेटिलिटी इस ऑप्शन की सोलह दशमलव नौ आठ है। मुझे इस कोड को रन कर देना है। मैंने इसको बस क्लिक कर दिया, ये रन हो गया। उसके बाद दूसरा इसको कॉल कर लेना है। आपको, आप अगर प्रोग्रामिंग बैकग्राउंड से नहीं हो तो कोई डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं भी प्रोग्रामिंग बैकग्राउंड से नहीं हूँ और 90% मेरे जो लर्नर हैं वो भी प्रोग्रामिंग बैकग्राउंड से नहीं है। लेकिन जिस तरीके से मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ, कुछ नहीं करना, यहाँ पे इसको आके रन कर देना है। मतलब जो भी वैल्यूज़ ऊपर डाली उनको यहाँ पे डाल के एक बार कैलकुलेट कर लेना है। उसके बाद फाइनली हमें ये प्रिंट कराना है। क्या क्या, इस पे मैंने क्लिक किया, अब देखिए यहाँ पे प्रिंट हो गया। क्या क्या, ग्रीक्स उनके वैल्यूज और कॉल प्राइस इज तीस दशमलव पाँच नौ, मतलब तीस दशमलव छः। कितना है हमारा ऑप्शन का प्राइस? बिल्कुल उतना ही है, तीस दशमलव छः, उनचालीस हज़ार, तीस दशमलव छः। तो तीस दशमलव छः सिर्फ इसलिए आया क्योंकि आपने सारे वैल्यूज ही वही लिए। तो मैं आपको ऑप्शन प्राइसिंग के बारे में थोड़ा सा बताना चाहूँगा। देखिए, एनएसई ऑप्शन प्राइस कैलकुलेट नहीं कर रहा, या लोग जो ट्रेड कर रहे हैं वो भी ऑप्शन प्राइस कैलकुलेट करके ट्रेड नहीं कर रहे हैं। सप्लाई डिमांड के हिसाब से अपने अपने बिहेवियर से लोग कॉल और पुट बाई कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं। और जब वो बाई सेल कर रहे हैं तो आखिरी ट्रेड जो हुआ वो तीस दशमलव छः का हुआ। तो जब वो रेट हो गया तो यहाँ पे ऑप्शन को समझने के लिए ब्लैक शोल मर्टन ने एक मॉडल दिया। उन्होंने ये बोला कि भाई देखो, तुम्हें क्या-क्या पता है, तुम्हें स्ट्राइक रेट पता है, मतलब अंडरलाइंग से कितना दूर है तुम्हें पता है। फिर क्या पता है तुम्हें, तुम्हें ये भी पता है कि कितना दिन है एक्सपायरी में। ये दो फैक्टर हैं जिनके ऊपर ऑप्शन का प्राइस डिपेंड करेगा। कोई ऑप्शन बहुत दूर की एक्सपायरी है, बहुत दूर की एक्सपायरी है अगर, तो उसका प्राइस भी ज़्यादा रहेगा, राइट। मतलब इस महीने की जगह एक साल बाद का ऑप्शन अगर प्राइस है तो उसका प्राइस ज़्यादा रहेगा। मैं इन सारी चीज़ों पे बाद में आऊँगा, आगे अभी बहुत सारी क्लासेस होंगी हमारी। लेकिन फैक्टर क्या-क्या है जो आपको समझना पड़ेगा ऑप्शन प्राइसिंग के लिए। एक कि भाई कितना दूर है स्ट्राइक से, स्ट्राइक प्राइस अंडरलाइन से कितना दूर है, पॉइंट नंबर वन। जितना दूर रहेगा ऑप्शन उतना सस्ता रहेगा। मतलब अगर अड़तीस हज़ार बैंक निफ्टी है और अड़तीस हज़ार की आप कॉल ढूंढ रहे हो तो अड़तीस हज़ार की कॉल उनचालीस हज़ार की कॉल से महंगी रहेगी, और चालीस हज़ार की कॉल ढूंढने जाओगे तो और सस्ती होगी क्योंकि उसकी प्रोबेबिलिटी और कम है इन द मनी होने की। खैर, तो स्ट्राइक प्राइस और अंडरलाइन के बीच का गैप, टाइम कितना बचा है एक्सपायरी में वो, इसके बाद आता है इंटरेस्ट रेट। तो इंटरेस्ट रेट आपको एज्यूम करके चलना पड़ेगा। हर प्लेयर, हर वो बंदा जो ये टैबुलेट कर रहा है प्राइस, वो लेके चलेगा कि कितना इंटरेस्ट रेट लेना है। अब एनएसई ने सालों से इंटरेस्ट रेट दस रखा हुआ है, जबकि हम देखें तो अभी इंटरेस्ट रेट काफ़ी गिरा हुआ है। लेकिन अगर एनएसई ने दस रखा हुआ है तो जब भी आप वॉलेटिलिटी कैलकुलेट करने जाओगे तो आपको वो दस लेके चलना पड़ेगा। तो क्या-क्या मेन फैक्टर है, मैंने इनफैक्ट इसके ऊपर भी एक शीट बनाई हुई है कि आपको क्या-क्या ऑप्शन प्राइस को कंसिडर करते वक्त या ऑप्शन प्राइस को समझते वक्त क्या-क्या वो चीज़ें हैं जो आपको पता होती हैं और कौन सी चीज़ें हैं जो आपको पता नहीं होती है और कौन सी चीज़ें जो आपको एज्यूम करनी होती है। तो अंडरलाइंग और स्ट्राइक प्राइस पता है, इंटरेस्ट रेट मैंने एज्यूम किया है, number of day of expiry छः है, वॉलेटिलिटी नहीं पता है हमें।
तो ये बड़ा कंफ्यूजिंग मसला था, लोग ऑप्शन करते आते थे, ट्रेड करते थे, अब डिकोड ही नहीं कर पाते थे कि भाई ट्रेड क्यों आज इसका प्राइस बढ़ गया या क्यों इसकी प्राइस इतनी घट गई। तो ब्लैक शोल आए और बाद में मर्टन भी इनको ज्वाइन किया, इनको नोबेल प्राइज़ मिला इस चीज़ के लिए। और इन लोगों ने ये बताया कि मैं तुम्हें एक फार्मूला दूंगा और उस फार्मूले में सब कुछ फिट हो जाएगा और तुम्हें सब समझ में आएगा, क्योंकि तुम्हें समझना कुछ है ही नहीं, तुम्हें सिर्फ वॉलेटिलिटी समझनी है कि मार्केट अगर वॉलेटाइल हो गई ज़्यादा तो ऑप्शंस के प्राइसेस बढ़ जाएंगे, वॉलेटिलिटी अगर उतनी ही रही अगले दिन भी तो हर दिन ऑप्शन का प्राइस थोड़ा कम होगा, उसके कारण ऑप्शन का प्राइस नीचे आ जाएगा। तो वो तो लीनियर है बड़ा कि अगर पाँच दिन में ऑप्शन का प्राइस सौ है तो छः दिन में शायद एक सौ बीस होगा, हो सकता है, बिल्कुल वैसा नहीं होगा, ऐसा मैं बोल नहीं रहा हूं, लेकिन आपको पता है कि अगर पाँच दिन में ऑप्शन प्राइस एक सौ है तो छः दिन अगर एक्सपायरी में बाकी है तो थोड़ा ज़्यादा ही रहेगा, अगर मैं बाकी सारे फैक्टर्स को फ्रीज करके रखूं। अब मान के चलिए कि मैं इस क्लास में आपको सिर्फ प्रोबेबिलिटी नहीं बता रहा हूं, इंट्यूटिव लेवल पे ऑप्शन प्राइसिंग भी बता रहा हूं, ठीक है। तो अब आते हैं फिर से ऑप्शन प्राइसिंग पे। अब बहुत सारे लोग एक क्लासिकल मिस्टेक ये करते हैं कि उन्हें ये लगता है कि ब्लैक शोल मर्टन का जो मॉडल है उस मॉडल में वो अपने वेरिएबल्स को डालेंगे और ऑप्शन प्राइस को प्रेडिक्ट कर लेंगे। मैं बोलता हूं नहीं करना है आपको, आपको बस इंट्यूटिव लेवल पे समझना है। जैसा मैं हमेशा बोलता हूं कि एज ए ट्रेडर आप तभी सक्सेसफुल हो पाओगे जब आप वाइज भी बनो और स्मार्ट भी बनो। तो अभी वाइज थिंग ये है कि इंट्यूटिव लेवल पे ऑप्शन प्राइसिंग को आप समझो। तो ये जो चार पांच फैक्टर मैंने आपको बताए, इनमें से जो एक फैक्टर है वो हमेशा अननोन रहेगा। क्या नाम भी उसका वैसा ही है, वॉलेटिलिटी। जो चीज़ प्रेडिक्टेबल हो गई वो वॉलेटिलिटी तो नहीं है ना, वॉलेटिलिटी तो अनप्रेडिक्टेबल है। अनप्रेडिक्टेबिलिटी के कारण जिस आती है वॉलेटिलिटी, राइट। तो एनएसई ने भी यही किया। पता है क्या किया? एनएसई ने भी बोला भाई मैं धंधा चलाने आया हूं ब्रोकिंग का, मैं रिसर्चर नहीं हूं, मैं कोई नया मॉडल नहीं देने जा रहा हूं। मैं क्या करने वाला हूं, मैं भी ब्लैक शोल मॉडल यूज़ करूंगा, मैं इंटरेस्ट रेट एज्यूम करके चलूंगा दस परसेंट, एक्सपायरी पता है, टाइम पता है, स्ट्राइक रेट पता है, मुझे डिस्प्ले क्या करना है, ट्रेड हो चुका, तो बस एक ही तो वेरिएबल है जिसे मुझे डालना है और लोगों को डिस्प्ले करके देना है, क्या? वॉलेटिलिटी। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो उनचालीस हज़ार की वॉलेटिलिटी सोलह दशमलव आठ नौ है, अड़तीस हज़ार नौ सौ की वॉलेटिलिटी सोलह दशमलव सात पाँच है। अगर मैं अड़तीस हज़ार की बात करूँ तो सोलह दशमलव पाँच एक है। मतलब हर स्ट्राइक प्राइस की ऑप्शन की इंप्लाइड वॉलेटिलिटी बदल जा रही है। क्यों? क्योंकि रिवर्स कैलकुलेशन हो रहा है। मतलब एक तरफ से सारे वेरिएबल्स को डाला जा रहा है और एक सोशल मीडिया पे जोक चलता है एनीवे, तो एक तरफ से सारे वेरिएबल्स को डाल रहे हैं, एक्सपायरी, स्ट्राइक रेट और बाकी सारी चीज़ें, इंटरेस्ट रेट बचा और क्या ही बचा, और हम निकालने की क्या कोशिश कर रहे हैं कि इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी। क्यों? प्राइस तो हो चुका, ट्रेडिंग हो गई, बायर सेलर आए और एक ट्रेड फ्रीज हो गया। अब जब वो ट्रेड फ्रीज हुआ तो बायर को भी सब कुछ पता है, सेलर को भी सब कुछ पता है कि कितने दिन एक्सपायरी के बचे हैं, स्ट्राइक प्राइस से कितना दूर है, और ट्रेड हो चुका। तो एनएसई का काम रह जाता है ब्लैक शोल मर्टन मॉडल को, मर्टन मॉडल को यूज करना और आपको इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी बता देना। तो यही वो इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी है, ठीक है। तो आपको ऑप्शन प्राइस भी समझ में आ गया। तो ये जो कोड मैंने भी कॉल किया है इसमें कुछ नहीं, ब्लैक शोल मर्टन मॉडल का जो स्टेप बाय स्टेप फॉर्मूला है वो इस कोड के अंदर डला हुआ है। तो मैंने बस उसी को कॉल किया है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे ना तो आपको दिखेगा कि हम लोग ये ब्लैक शॉल मर्टन मॉडल को ही कॉल कर रहे हैं और वो लाइब्रेरी बनी हुई है ऑलरेडी पाइथन में, मैं उसे बस कॉल कर रहा हूँ और कॉल करके ये सारी चीज़ें डिस्प्ले कर रहा हूँ। तो ब्लैक शॉल मर्टन मॉडल ने लोगों की लाइफ इस तरीके से आसान कर दी कि उन्होंने उनको बता दिया कि भाई ऐसे बिना मतलब के कुछ नहीं हो रहा, रीज़न है मार्केट वोलेटाइल हुआ है और इसलिए ऑप्शन के प्राइसेस बढ़ गए हैं, या वॉलेटिलिटी गिरी है और दो तीन दिन टाइम भी पास हो चुका है इसलिए ऑप्शन का प्राइस गिरा है। धीरे धीरे आपको समझना, समझना आप शुरू कर दोगे तो फिर आप जब वाइज बनोगे फिर आप स्मार्ट चीज़ें करोगे कि क्या इसमें से मुझे लेना है, क्या मुझे एनएसई के हिसाब से जाके दस परसेंट ही लेना है इंटरेस्ट रेट या कुछ और लेना है, क्या मेरे पास कोई प्रेडिक्टिव मॉडल होना चाहिए, इंट्यूटिवली मुझे किस तरीके से समझना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें धीरे धीरे आप सीखोगे, मगर फिलहाल आप समझ चुके हो कि ब्लैक शोल मर्टन ने कितना बड़ा काम किया। लोग क्लूलेस थे, प्राइस का एक फॉर्मूला निकल के ही नहीं आता था और उन्होंने वो फॉर्मूला दे दिया और उन्हें नोबेल प्राइज़ मिला। और आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप उसे बहुत अच्छे से समझें। मैंने कई जगह लोगों को बोलते सुना है कि कोई ज़रूरत नहीं है ग्रीक समझने का, कोई ज़रूरत नहीं है ब्लैक शोल मर्टन मॉडल समझने का, और आप ऑप्शन ट्रेड करो, रिस्क मैनेज करो, ट्रेड मैनेज करो, पोजीशन यहाँ से वहाँ ले जाओ और उससे हो जाएगा। नहीं होगा, नहीं होगा, सिर्फ उससे नहीं होगा, ठीक है।
ये सारी चीज़ें आपको समझनी पड़ेगी। अब आते हैं हम लोग उस ओरिजिनल क्वेश्चन पे कि भाई कितनी प्रोबेबिलिटी है। तो जब मैं इसे चलाता हूँ चलाता हूँ मतलब मैंने इस स्टेप को जब रन किया तो मेरे पास निकल के आ गया ऑप्शन। मैंने सारी चीज़ें वही डाली थी, सारे वेरिएबल डाले थे। अब यहाँ पे मेरे पास आ गए ग्रीक्स। तो इस फार्मूला को देने के अलावा उन लोगों ने कुछ और चीज़ें भी दी। तो ये जो मैं प्रोबेबिलिटी की भी बात कर रहा हूँ, ये प्रोबेबिलिटी मैं तो दे ही नहीं सकता। Too small a trader, too small a, बहुत छोटा बंदा हूँ मैं इस मार्केट में, कुछ सीखा हूँ आपको बस सिखा रहा हूँ। ये बहुत बड़ा काम किया है उन लोगों ने और वो कम से कम एज एन इंफॉर्मेशन आपको पता होना चाहिए। तो उन्होंने कुछ और वैल्यूज़ दिए, उन्होंने बताया ये वैल्यू को भी हम लोग लीनियरली डिफाइन करके यहाँ पे ला रहे हैं और वो भी आपको कुछ कुछ बोलेंगे और आपको वो सुनना पड़ेगा वो वैल्यूज़। तो उसमें से एक वैल्यू दिया इन लोगों ने जिसे हम बोलते हैं ग्रीक्स डेल्टा। इस ऑप्शन में जहां पे सैंतीस हज़ार सात सौ पचहत्तर पे है बैंक निफ्टी, उनचालीस हज़ार का कॉल जो मिल रहा है मुझे सिर्फ तीस रुपये में, तीस रुपया साठ पैसा इंटू ट्वेंटी फाइव, मतलब सिर्फ सात सौ पैंसठ रुपये में। बहुत सारे लोग इस एंटिसिपेशन में खरीद लेते हैं कि क्या पता उनचालीस हज़ार की जगह चालीस हज़ार चला जाए निफ्टी और मेरा ये तीस रुपये का लिया हुआ ऑप्शन एक हज़ार हो जाए और मैं पच्चीस हज़ार का प्रॉफिट बना लूँ, सिर्फ कितने में, साढ़े सात सौ रुपये बना के लगा के। क्योंकि इस कॉल को प्रॉफिटेबल होने के लिए बैंक निफ्टी को कम से कम उनचालीस हज़ार तीस रुपये से ऊपर जाना पड़ेगा। तो यही आपका डेल्टा डिफाइन भी करता है। डेल्टा के दो, दो डेफिनेशन है। मैं इस क्लास में वो डेफिनेशन आपको बताना चाहता हूं जो बहुत कम डिस्कस किया गया है सारे चैनल्स पे और यहाँ वहाँ। लोगों ने डेल्टा को समझाया है एक अलग तरीके से कि अंडरलाइंग के चेंज के हिसाब से जितना चेंज होगा ऑप्शन प्राइस में वो होगा। ये मैं डेल्टा का डेफिनेशन जब एग्जैक्टली सिर्फ डेल्टा बताऊंगा आपको और इसका विजुअलाइजेशन कराऊंगा तब बताऊंगा। इस क्लास में मैं सिर्फ इतना बताना चाहता हूं कि ये जो डेल्टा का वैल्यू आ रहा है ये आएगा हमेशा पॉइंट में। तो पॉइंट जीरो एट का मतलब है एट, इससे आपको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है। मतलब अगर डेल्टा zero point zero eight two है तो आप मान के चल सकते हो कि प्रोबेबिलिटी आपकी जो है इस ऑप्शन के प्रॉफिटेबल होने की वो सिर्फ आठ दशमलव दो परसेंट है। मतलब सौ बार अगर आप ये काम करोगे तो सिर्फ आठ बार आपका ऑप्शन प्रॉफिटेबल होगा। कौन बोल रहा है ये? नहीं, Kundan Kishore तो बिल्कुल नहीं बोल रहा है। Kundan Kishore ने इतनी पढ़ाई की भी नहीं है कि वो कुछ इस तरीके का मॉडल बना सके, ठीक है। ये बोल रहे हैं ब्लैक शोल मर्टन, जिनकी फॉर्मूले से चलती है ऑप्शन प्राइसिंग। तो आज के बाद आप कोई भी ऑप्शन जब खरीदेंगे तो डेल्टा वैल्यू जरूर निकालेंगे, क्योंकि यही आपको बताएगा कि कितनी परसेंट प्रोबेबिलिटी है इस ऑप्शन की प्रॉफिटेबल होने की। फॉर एग्जाम्पल मैं एक छोटा सा चेंज करूंगा और बताऊंगा कि 38,500 का अगर कॉल लिया होता तो इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी होती। ये मैंने फिर से सिर्फ वैल्यू चेंज किया और यहाँ पे दोबारा से इसको एंटर किया और कैलकुलेट कर लिया। Two one, zero point two one, zero point two one मतलब this into hundred, twenty one percent probability है अड़तीस हज़ार पाँच सौ के। और अड़तीस हज़ार पाँच सौ का ऑप्शन प्राइस कितने का होना चाहिए वो भी कैलकुलेट किया है, अंठानवे दशमलव आठ चार। होप गलत ना हो। अड़तीस हज़ार पाँच सौ आप यहाँ पे देखेंगे तो अट्ठासी रुपये है। क्यों अट्ठासी रुपये है? क्योंकि इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी चेंज नहीं किया मैंने, सोलह दशमलव ग्यारह है इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी, तो यहाँ पे सोलह दशमलव ग्यारह अगर हम कर देते हैं, ये मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि किस तरीके से इन वेरिएबल्स को आपको चेंज करना है जिससे कि आपको मिलेगा सही ऑप्शन प्राइस का वैल्यू। अट्ठासी रुपये यहाँ पे वैल्यू आ गई और डेल्टा पॉइंट टू जीरो आ गया, मतलब अड़तीस हज़ार पाँच सौ की प्रोबेबिलिटी है बीस परसेंट, उनचालीस हज़ार की प्रोबेबिलिटी है कितनी, आठ दशमलव दो परसेंट। आपको ये क्लास में कितना समझ में आया, कितना नहीं समझ में आया, आपको अगर और हेल्प चाहिए तो मैंने आपको ईमेल आईडी दिया है hello at the rate Kundan Kishore dot in, आप उस पर ईमेल करें। लाइव क्लास भी मैं ले सकता हूँ मेरे सारे उन लोगों की जो मेरा चैनल फॉलो कर रहे हैं। और आप मेरा जो टीम है नाइन फाइव, मेरे वेबसाइट पे जाएंगे तो वहाँ पे एक चैट का बटन मिलेगा, आप वहाँ पे चैट करेंगे, मेरी टीम के पास चला जाएगा। उसे भी आप अपना ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर दे सकते हैं, ताकि आपको मैं एक लाइव क्लास में भी बुला के ये सब कुछ सिखा दूं कि किस, अगर वैसे मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको सिर्फ डेल्टा वैल्यू निकालना है, इस तरीके से निकालना है, और भी टूल्स हैं जहाँ से आप निकाल सकते हो, लेकिन अगर आपको और डिटेल में ये सीखना है तो आप मेरी टीम को या hello at the rate Kundan Kishore dot in पर ईमेल करके अपना मोबाइल नंबर व्हाट्सएप का दे सकते हैं, और हम लोग आपको आ, ये कोड कैसे यूज़ करना है, बाकी कोड कैसे यूज़ करना है वो बताएंगे। साथ ही साथ please subscribe and press that bell icon.
चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। अगला बहुत ही जल्द मेरे भी एक लाख सब्सक्राइबर होने जा रहे हैं, तो अगला क्लास मैं बनाऊंगा एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर, ऑप्शंस का ही, एक लाख सब्सक्राइबर होने के बाद। उसके पहले हिंदी में मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस ऑप्शन कोर्स को, क्योंकि बहुत सारे लोग को लगता है कि हिंदी में भी ये कोर्स होना चाहिए, और ऑब्वियसली वीडियो रिकॉर्डेड देना और लोगों को एक प्रोग्राम के थ्रू ट्रेन करना, दोनों में काफ़ी डिफरेंस है। तो मैं ज़रूर वो हिंदी का भी अभी डालना शुरू करूँगा और बैच शुरू करूँगा ऑप्शंस ट्रेडर्स के लिए जो OPTION TRADING करना चाहते हैं। Thank you. कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको कितना समझ में आया जो कुछ भी मैंने आपको आज ऑप्शन प्राइसिंग या प्रोबेबिलिटी निकालने के बारे में बताया। Thank you. आप फीडबैक दें, क्योंकि फीडबैक देंगे तभी मैं बेहतर कंटेंट बना पाऊँगा। अच्छा है तो, बुरा है तो भी। Thank you.